दोस्तों नमस्कार में अब विशेक सिंग और आप देख रहे हैं देश लाइब दोस्तों उत्तर प्रदेश में एकले साल होने वाले विधान सबाद चुनाओं में अब एक नया ट्विश्ट आने वाला है जो कि राजनीती की आग में घी का काम करेगी योगिन की टेंसन अब बढ़ने वाली है दोस्तों जिहां आज मैं आपको एक ऐसी इंट्रिस्टिंग बात बताने वाला हूँ जिसके बाद यूपी की राजनीती आपको और भी इंट्रिस्टिंग लगने लगेगी दोस्तों खबर है कि अब यूपी की सियासत में राजनीतिक दिगज प्रशांग की सोर अब एंट्रि करने जा रहे हैं जिहां वही प्रशांग की सोर जिनको चुनाव जितवाने के रिकॉर्ड के रूप में देखा जाता है उत्र प्रदेश को छोड़ दिया जाए तो प्रशांग की सोर का चुनाव जीतने का रिकॉर्ड लगबग हर चुनाव में बना रहा है दोस्तों पश्चिम बंगाल में मम्ता बिनरजी के लावा वो तमिल नाडू में इस्टिलिन की पार्टी डियमके के चुनावी अभियान की कमान समाल रहे थे जिन्हें बड़ी जीत मिली जिसके बाद प्रशांग की शोर अपने आप में राजनीतिक दिगजों की स्रेणी में नंबर वन पर आ गए हैं दोस्तों 2014 के आम चुनाव में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के चुनावी अभियान को समाल कर सबसे पहले सुर्चियों में आये प्रशांद की सोरब UP की राजनीति में योगी जी की टिंसन अब बढ़ाने जा रहे हैं योगी जी का जो बीपी है वो अब बढ़ने वाला है उत्तरप्रदेश में अगले साल विदान सवाज चुनाव होने वाले हैं और इस बार देखा जा रहा है कि कई राजनीतिक जो दल हैं देश के बड़े सूबे में अपनी जमीन खोजने की तयारी कर रहे हैं AI MIM के चीफ असुदुदिन OEC पहले ही 100 सीटों पर लड़ने का एलान कर चुके हैं कई छोटे दल सपा के साथ गड़ बंदन करके चुनाव लड़ने का विचार कर रहे हैं तो वही इस बार राष्ट्र मंच भी UP के सियासी जंग में कूच सकता है अगर ऐसा हुआ तो चुनावी रणनीतिकार प्रिशान की सोर भी UP में महत्तुपून भूम का निभाएंगे दोस्तों अगर प्रिशानत आएंगे तो जाहिर सी बात है बीजेपी इस कॉन्फिडेंस से मैदान में आती है जिस कॉन्फिडेंस से वो आती है कूदती है उसका सारा कॉन्फिडेंस उनके आते ही धारत शाही हो जाता है इसका ताजा उदारन अगर मैं आपको बताऊं तो कुछ दिन पहले ही जब पश्चिम बंगाल में आम चुनाओं की तयारी चल रही थी तो उस समय टीमसी को कड़ा मुकाबला देने के बाद जब बीजेपी पूरी आकरमक रूप से विधान सभा चुनाओं के लिए खुद को तयार कर रही थी तब ममता बेनर्जी की अगवाई में टीमसी पूरी तरह से रख्षाक्मक मोड में चल रही थी त्यां रख्षाक्मत मूड में पूरी तरह से टीमसी थी बीजेपी लगातार हावी हो रही थी ममता बेनर्जी ने इस से उबरने के लिए प्रशांद की सोर को अपने साथ जोड़ा था प्रशांद के आने के बाद जमीन पर इसका असर बहुत जादा तो नहीं दिखा पर एक के बाद एक नई टीमसी को छोड़ करके नेता जो है वो जाने लगे थे ममता को मजबूती देने के लिए आये प्रशांद की सोर के खिलाब पार्टी में नाराजगी थी पार्टी के नदर नाराजगी थी सब कुछ ममता और प्रशांद की सोर के दोस्तों खिलाब जा रहा था लेकिन तबी 21 दिसंबर को प्रशांद की सोर ने सुभाव जो उनका है उसके विफरीत उन्होंने ट्वीट किया कि अगर बीजेपी इस चुनाव में 100 सीट से अधिक पार करेगी तो वो अपना काम हमेशा के लिए छोड़ देंगे जिसके बाद सब हक्के बक्के रह गए थे प्रशांद के इस ट्वीट ने अचानक पूरे चुनाव की दिशा को मोड़ कर रख दिया था ऐसे समय जब बीजेपी पूरे आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ रही थी तब प्रशांद की सोर के दावे को कुछ लोगों ने आत्मघाती या अति आत्मविश्वास वाला बताया था दोस्तों लेकिन बाद में वो रुके नहीं वोटों की गिंती से दो दिन पहले तक वो अपने दावे और वादे दोहराते रहे जिसके बाद आए नतीजों ने एक बार फिर से प्रशांद की सोर को राजनीती का महारती बना दिया है दोस्तों आपको बता दें कि आमादमी पार्टी भी जूपी में अफ्ताल ठोक चुकी है जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया कि कैसे आमादमी पार्टी जूपी में हुए घुटालों को लेकर के लगातार प्रदर्शन कर रही है सरकार के विरोध में धरन पर बैठी हुई है उसके बाद अब ये तो साफ हो गया है कि वही आमादमी पार्टी जिसको लेकर यूपी में पहले गिंती नहीं होती थी इस बार नए फाइटर के रूप में उसको देखा जा रहा है लेकिन निगाहें राश्ट्रमंच पर टिकी हुई हैं जो कि खुद क तीसरा विकल्प बता रहा है अगर ममता बेनर्जी और शरत पवार यूपी में आए साथ में प्रिशांक किसोर भी आ सकते हैं और उनकी एंट्री हो सकती है पीके और ममता बेनर्जी के एंट्री सतारूर दल की चिंता बढ़ा सकता है कारण ये भी है कि बीते दिनों पस्च पवार के संपर्ग में थे इसमें कोई शक नहीं कि उत्तर प्रदीश में वर्तमान में सतारूर दल के लिए चुनोती पूर्ण परिस्थितियां है कुरोना की दूसरी लहर के दोरान सरकार की छवी को धक्का लगा है इसका फादा दूसरे दल उठा सकते हैं वहीं दूसरी पश्चिमी यूपी के किसान भी सरकार के विरोध में हैं पश्चिमी यूपी में किसान अंदूलन की वज़े से भादपा को चुनोती का सामना करना पड़ रहा है उधर कुछ दिन पहले ही टीमसी के यसोन सिन्धा ने राकेश तिकैट से मुलाकात की थी राकेश तिकैट कई किसान नेताओं के साथ ममता के साथ मिल चुके है और ऐसे में ये साफ है कि इस बार ममता भी यूपी में ताल ठोक सकती है राकेश तिकैत पहले ही कहते रहे हैं कि वो चुनाओं के दोरान जन सभाएं करेंगे और लोगों से भात्पा को वोट न देने की अपील करेंगे हाला कि उन्होंने ये नहीं बताया है कि वो किस पार्टी को वोट देंगे और किस पार्टी के साथ वो चलेंगे पर इससे ये तो साफ है कि अगर ममता की इंटरी यूपी में हुई तो उसमें प्रिशान की सोर का तड़का लगना कुछ कमाल तो जरूर दिखाएगा जिसके बाद यूपी में जो मुख्यमंत्री हैं योग्या दितनाथ जिनकी मात्वपूर्ण भूम का बताई जा रही है जो लगाए जा रहा है कि अन्दार की इस समय सबसे मजबूत दावेदार हैं उनकी टिंसन बढ़ सकती है उनका बीपी बढ़ सकता है अपने आपने आप जिसके बाद से बीजेपी में कहीं ना कहीं खल बलीब मत सकती है दोस्तों ये खबर आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हमें लाइक करें हमें सस्क्राइब करें हमें आगे बढ़ाएं तब तक के लिए नमस्कार फिर आ गया हूंगा नई पसंद करने लगें दोस्तों नमस्कार